बिहार एनडीए में पिछले कुछ वक्त से कुछ भी ठीक नहीं चल रहा। बात की जाए तो जिस तरीके से सरकार के ऊपर भारतीय जनता पार्टी के नेताओं ने हमला किया, उसके बाद जेडीयू के जो नेतृत्व हैं वो खासा नाराज़ नज़र आ रहे थे। लेकिन अब साफ तौर पर मुख्यमंत्री Nitish कुमार और जनता दल यूनाइटेड भारतीय जनता पार्टी के इस बेरुखी को कहीं से भी बर्दाश्त करने के मूड में नज़र नहीं आ रही। और यही कारण है कि पिछले दिनों विधानसभा अध्यक्ष के साथ दुर्व्यवहार प्रकरण की बात हो या फिर BJP विधायक के हरिभूषण ठाकुर बचौल की तरफ से दिए गए बयान का मामला, जेडीयू नेतृत्व ने BJP को क्लियर मैसेज दे दिया है। सूत्रों की माने तो जेडीयू नेतृत्व ने इस मामले में BJP के प्रदेश के नेताओं को क्लियर मैसेज देते हुए कह दिया है कि अगर उसने अपने नेताओं को कंट्रोल में नहीं रखा तो सरकार चलाना मुश्किल होगा। विश्वस्त सूत्रों की माने तो जेडीयू के अध्यक्ष ललन सिंह ने सरकार में भारतीय जनता पार्टी का नेतृत्व संभालने वाले डिप्टी सीएम तारकिशोर प्रसाद समेत बिहार BJP के अन्य प्रमुख नेताओं को फोन पर खरी खरी सुना दी है। ललन सिंह ने साफ कर दिया है कि मौजूदा वक्त में एनडीए के अंदर जिस तरह काम हो रहा है उससे साथ चलना बेहद मुश्किल होगा। ललन सिंह ने यहां तक कह दिया है कि जेडीयू को कम सीट आने के बाद इसलिए मुख्यमंत्री की कुर्सी Nitish कुमार नहीं संभाल रहे थे, लेकिन BJP के केंद्रीय नेतृत्व के आग्रह पर उन्होंने मुख्यमंत्री बनना स्वीकार किया। लेकिन अब जिस तरह घटनाक्रम हो रहा है उसे देखते हुए लगता है कि आगे ज़्यादा दिनों तक रिश्ते बेहतर नहीं चल पाएंगे। सियासी गलियारे में ये भी चर्चा है कि मुख्यमंत्री Nitish कुमार ने इस मामले में BJP के बड़े नेताओं को भी मैसेज भेजवा दिया है कि अगर सरकार साथ-साथ चलानी है तो फिर गठबंधन धर्म का पालन करना होगा, ऐसे बयानों से बचना होगा जिससे सरकार और गठबंधन की फजीहत नहीं हो। आपको बता दें कि स्पीकर विजय सिन्हा से दुर्व्यवहार मामले में जिस तरह विशेषाधिकार हनन का मामला लाया गया, उससे भी जेडीयू खासा नाराज है। मामला लखीसराय जिले का है। ललन सिंह इसी इलाके से सांसद हैं, लिहाजा यहां भी ललन सिंह और विजय सिन्हा के बीच आपसी टकराव के तौर पर चीज़ों को देखा जा रहा है। उधर हरिभूषण ठाकुर बचौल ने जिस तरह मुसलमानों से मतदान का अधिकार छीन लेने की बात कही, उससे भी सियासी भूचाल आया है। जेडीयू की नाराजगी और Nitish की तरफ से क्लियर मैसेज का ही नतीजा है कि आज BJP प्रदेश अध्यक्ष संजय जायसवाल को सामने आना पड़ा। अब से थोड़ी देर पहले BJP प्रदेश अध्यक्ष ने एक बयान जारी करते हुए कहा, अपने पार्टी के बड़बोले नेताओं को हड़काया है। BJP को ये डर सता रहा है कि कहीं Nitish कुमार उनसे किनारा न कर लें। अगर Nitish कुमार किसी फैसले से BJP को चौंकाते हैं तो बिहार में भारतीय जनता पार्टी की सरकार भी जा सकती है। एक तरफ BJP नेताओं का पूरा ध्यान यूपी समेत पांच विधानसभा चुनाव पर है, तो वहीं दूसरी तरफ बिहार में मौजूदा संकट को BJP और ज़्यादा बढ़ने के मूड में नज़र नहीं आ रही। बहरहाल देखने वाली बात होगी कि जहां पिछले कुछ समय से बिहार एनडीए में एक बड़ा जो नूरा कुश्ती है वो बयानबाजी का दिख रहा था, वहीं अब साफ तौर पर जेडीयू के शीर्ष नेतृत्व ने भारतीय जनता पार्टी को खरी खरी सुनाई है।